नमस्कार, आदाब। सब घर में ही हैं तो चंद शेर सुनाता हूँ आपको। आप सुनते जाइए। एक शेर याद आ रहा है कि संभल कर अब गुफ्तगू करना बुज़ुर्गों, संभल कर अब गुफ्तगू करना बुज़ुर्गों कि अब बच्चे पलट कर बोलते हैं। जो घर में कह दें तो रह ना पाएँ, जो घर में कह दें तो रह ना पाएँ, वो सब जो हम घर के बाहर बोलते हैं। और सुनिए, वसीम बरेलवी साहब का शेर याद आ रहा है कि चिराग घर का हो, चिराग घर का हो, मंदिर का हो कि महफिल का। चिराग घर का हो, मंदिर का हो कि महफिल का, हवा के पास कोई मसलिहत नहीं होती। जहाँ रहेगा वहीं रोशनी लुटाएगा, जहाँ रहेगा वहीं रोशनी लुटाएगा, किसी चराग का अपना मका नहीं होता। इतनी गहरी बात है। छोटी छोटी बातें करके बड़े कहाँ हो जाओगे, छोटी छोटी बातें करके बड़े कहाँ हो जाओगे, पतली गलियों से निकलो तो खुली सड़क पे आओगे। छोटा सा शेर, दो लाइन का मैसेज कितना गहरा। आजकल काफ़ी लोग छोटी बातें कर रहे हैं फेसबुक और व्हाट्सएप पे, तो पतली गलियों से निकलें तो फिर खुली सड़क पे आएंगे। और आप देखिए, एक शेर याद आ रहा है कि इकबाल अशर साहब का शेर है कि मैं जानता हूँ, मैं जानता हूँ बिछड़ने, मैं जानता हूँ बिखरने से बच गए कुछ लोग, मैं जानता हूँ बिखरने से बच गए कुछ लोग, ये फ़ायदा तो हुआ मेरे टूट जाने से। एक शेर और कि न जाने न जाने कितने चिरागों को मिल गई शोहरत, न जाने कितने चिरागों को मिल गई शोहरत, एक आफताब के बेवक्त डूब जाने से, एक आफताब के बेवक्त डूब जाने से। तो शेर तो बहुत सारे हैं। एक कासमी साहब का शेर याद आ रहा है, वो बड़ा अच्छा शेर तो क्या कता है कि दावर हश्र तुझे मेरी कसम, दावर हश्र तुझे मेरी कसम, उम्र भर मैंने इबादत की है, तू मेरा नामा अमाल तो देख, मैंने इंसान से मोहब्बत की है। और आपको सुनाता हूँ, वसीम बरेलवी साहब का एक और शेर याद आ गया कि मंजिल समझ कर बैठ गए जिसको चंद लोग, मैं ऐसे रस्तों से गुज़रता चला गया। तो आगे बढ़िए। और आखिर में एक गज़ल अहमद फ़राज़ साहब अहमद फ़राज़ साहब की जो बहुत मशहूर है, याद आ रही है, तो सुनाता हूँ और फिर अपनी बात को ख़त्म करता हूँ। इससे पहले कि बेवफ़ा हो जाएं, इससे पहले कि बेवफ़ा हो जाएं, क्यों ना ये दोस्त हम जुदा हो जाएं, क्यों ना ये दोस्त हम जुदा हो जाएं, तू भी हीरे से बन गया पत्थर, तू भी हीरे से बन गया पत्थर, हम भी अब क्या से क्या हो जाएं। हम अगर मंजिलें न बन सकें, हम अगर मंजिलें न बन सकें, मंजिलों तक का रास्ता हो जाएं। और आखिरी शेर बंदगी हमने छोड़ दी फ़राज़, बंदगी हमने छोड़ दी फ़राज़, क्या करें क्या करें जब लोग खुदा हो जाएं, जब लोग खुदा हो जाएं। तो ये चंद शेर से ज़्यादा आपको बोर नहीं करूँगा। शायरी भी थोड़ी ही बहुत अच्छी लगती है। अपना ख़याल रखिए, खुदा हाफ़िज़।